तो हम जीके अपना सामान्य अध्ययन पढ़ रहे हैं जो रेलवे के एग्जाम्स में पूछा जाता है, चाहे वो आपका कोई सा भी एग्जाम्स हो, ग्रुप डी का हो या एएलपी का हो, NTPC का हो, टेक्नीशियन कुछ किसी का भी हो, ठीक है, या आरपीएफ का हो, तो सभी में आपके सामान्य अध्ययन से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको लगातार टॉपिक वाइज कराता रहा हूँ करा रहा हूँ और हमने पिछली क्लासों में पढ़े हैं। तो आज के टॉपिक में जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इतिहास की प्रमुख घटनाएं, गवर्नर जनरल और वायसराय, ठीक है, आज के टॉपिक में। उससे पहले मैंने आपको बहुत सारे टॉपिक करा दिए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है प्ले लिस्ट का, वहाँ से जाके देख लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना और कोई भी क्वेरी हो कमेंट में ज़रूर बताया करें। तो आज के टॉपिक में पढ़ेंगे, इसमें सामान्य अध्ययन में जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसमें पढ़ेंगे इतिहास की प्रमुख घटनाएं, जनरल, गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, इतिहास की प्रमुख घटनाओं की अगर यहाँ पे बात करूँ तो भारत में आर्यों का आगमन, तो भारत में आर्यों का आगमन 1500 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 1500 ईस्वी में। ऋग्वेद काल, तो ऋग्वेद काल आपका 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व तक माना जाता है, ठीक है। उत्तर वैदिक काल, तो उत्तर वैदिक काल आपका 1000 ईस्वी से ईस्वी पूर्व से 6600 ईस्वी पूर्व तक माना जाता है। महावीर का जन्म, तो महावीर का जन्म आपका 540 ईस्वी पूर्व में हुआ था। महानिर महावीर का निर्वाण यानी कि मृत्यु 468 ईस्वी पूर्व में हुई थी। गौतम बुद्ध का जन्म, तो गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण, तो गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, ठीक है। सिकंदर का भारत पर आक्रमण, तो सिकंदर का जो भारत पर आक्रमण हुआ था वो 326 से 325 ईस्वी पूर्व के मध्य हुआ था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु, तो चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्व में हुई थी, ठीक है। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय, तो अशोक द्वारा कलिंग पर विजय दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में, ठीक है। विक्रम संवत का आरंभ, तो विक्रम संवत का आरंभ अट्ठावन ईस्वी पूर्व में, ठीक है। शक संवत का आरंभ, तो शक संवत का आरंभ आपका अठहत्तर ईस्वी पूर्व में, ठीक है। हिजरी संवत का आरंभ, तो हिजरी संवत का आरंभ जो हुआ था छः सौ इकसठ ईस्वी में, ठीक है।
फाहियान का भारत यात्रा, तो फाहियान की भारत यात्रा 405 से 11 ईस्वी। ठीक है। हर्षवर्धन का शासनकाल, तो हर्षवर्धन का शासनकाल 606 से 647 ईस्वी के मध्य है। हेनसांग की भारत यात्रा, तो हेनसांग की भारत यात्रा 630 ईस्वी में। ठीक है। चीनी यात्री इत्सिंग का बिहार भ्रमण, तो चीनी यात्री इत्सिंग का बिहार भ्रमण 673 ईस्वी में हुआ था। ठीक है। भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण, तो भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण 712 ईस्वी में। ठीक है। सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, तो सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण 1025 ईस्वी में। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में। इब्न बतूता का भारत आगमन, तो इब्न बतूता ग्यारह तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में आया था। ठीक है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। तैमूर लंग का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। गुरु नानक देव का जन्म, तो गुरु नानक देव का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। वास्को डी गामा का भारत आगमन, तो वास्को डी गामा भारत चौदह सौ अट्ठानवे में आया था। ठीक है। आगरा शहर की स्थापना पंद्रह सौ छह ईस्वी में, आगरा शहर की स्थापना। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध, तो ये हुआ था पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। तो तीनों पानीपत के युद्ध भी पूछ लिए जाते हैं। ठीक है। अकबर का जन्म पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में। ठीक है। अकबर का राज्यारोहण, तो राज्यारोहण हुआ था पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। दीन ए दिलाही धर्म की स्थापना पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में। अकबर द्वारा मनसबदारी का प्रारंभ पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में।
बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी के मध्य है। ठीक है, अब देखिए प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय आंग्ल, चतुर्थ, तो ये तीनों चारों पूछ लेता है। तो प्रथम हुआ था सत्रह सौ सड़सठ उनहत्तर के बीच में, द्वितीय हुआ था सत्रह सौ अस्सी चौरासी के बीच में, तृतीय हुआ था तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से बयानवे के मध्य है, और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे के मध्य है। ठीक है, सन्यासी विद्रोह, तो सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में, संताल विद्रोह अठारह सौ पचपन से छप्पन के मध्य है। ठीक है, अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस से तैंतीस ईस्वी के मध्य है। ठीक है, अहम विद्रोह। चलिए उसके बाद आगे देखते हैं फाइका विद्रोह, तो फाइका जो विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्रह से पच्चीस ईस्वी के मध्य है। भील विद्रोह, तो भील विद्रोह हुआ था आपका अठारह सौ अट्ठारह से इकतीस के मध्य है। हो विद्रोह, तो हो विद्रोह हुआ था आपका अठारह सौ बीस से इक्कीस के मध्य है। कोल आंदोलन, तो कोल आंदोलन हुआ था आपका अठारह सौ इकतीस से बत्तीस के मध्य है। ठीक है, रामोसी विद्रोह, तो रामोसी विद्रोह की अगर बात करूं तो ये हुआ था अठारह सौ बाईस से उनतीस के मध्य है। बहाबी आंदोलन, तो ये हुआ था आपका अठारह सौ छब्बीस से इकहत्तर के मध्य। खासी विद्रोह, तो खासी विद्रोह हुआ था आपका अठारह सौ तैंतीस में। नील विद्रोह, तो नील विद्रोह हुआ था आपका अठारह सौ उनसठ से साठ ईस्वी के मध्य है। ठीक है, फयाजी आंदोलन, तो फयाजी आंदोलन आपका अठारह सौ अड़तीस से साठ के मध्य है। मुंडा विद्रोह, तो मुंडा विद्रोह आपका अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के मध्य हुआ था। ठीक है, उसके बाद मोपला विद्रोह की बात करें तो मोपला विद्रोह आपका उन्नीस सौ बीस से बाईस के मध्य है। कूका आंदोलन, तो कूका आंदोलन आपका अठारह सौ चालीस से सत अठारह सौ बहत्तर ईस्वी के मध्य है। कांग्रेस की स्थापना, तो कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। ठीक है, तेभागा आंदोलन, तो तेभागा आंदोलन आपका उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त, तो बंगाल में स्थायी जो बंदोबस्त लागू हुआ था सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। बंगाल का प्रथम विभाजन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में। माले मिंटो सुधार, तो माले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ में लागू हुआ था। चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। खेड़ा सत्याग्रह, तो खेड़ा सत्याग्रह आपका उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में।
खिलाफत आंदोलन 1919 ईस्वी में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था। ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध आपका 1914 से 1918 के मध्य हुआ था। ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध, तो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के मध्य। ठीक है। लखनऊ समझौता, तो लखनऊ समझौता हुआ था 1916 ईस्वी में। हेमरूल लीग की स्थापना 1916 ईस्वी में। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 ईस्वी में। रोलेट एक्ट पारित हुआ था 1919 ईस्वी में। असहयोग आंदोलन 1920 से 22 ईस्वी में। बायोकॉम सत्याग्रह, तो बायोकॉम सत्याग्रह आपका 1924 से 25 ईस्वी के मध्य है। साइमन कमीशन का आगमन, तो साइमन कमीशन आपका 1928 में भारत आया था। ठीक है। दांडी मार्च नमक सत्याग्रह, तो दांडी मार्च नमक सत्याग्रह 1930 में हुआ था। गांधी इरविन समझौता, तो गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ था। कैबिनेट मिशन का आगमन, तो कैबिनेट मिशन का आगमन आपका 1946 में हुआ था। ठीक है, 1946 में। महात्मा गांधी की हत्या, तो महात्मा गांधी की हत्या 1948 में हुई थी। चीन का भारत पर आक्रमण, तो चीन का भारत पर आक्रमण उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। ठीक है। भारत पाक युद्ध, तो भारत पाक युद्ध हुआ था 1965 में। ताशकंद समझौता, तो ताशकंद समझौता हुआ था 1966 में। तालीकोटा का युद्ध, तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1565 ईस्वी में। कारगिल युद्ध, तो कारगिल युद्ध हुआ था 1999 ईस्वी में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 ईस्वी में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में। तृतीय गोल गोलमेज सम्मेलन 1932 में। तो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी आपकी? 1930 में। क्रिप्स मिशन भारत, किस क्रिप्स मिशन का आगमन, तो 1942 में क्रिप्स मिशन आया था भारत। ठीक है। आज़ाद हिंद फौज का गठन 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। चीनी क्रांति 1911 में। फ्रांसीसी क्रांति 1789 में। रूसी क्रांति 1917 ईस्वी में। ठीक है। तो ये इतिहास की घटनाएं हैं, इनको नोट कर लेना। ठीक है।
चलिए अब इसमें बात करते हैं आगे गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में। ठीक है, देखिए बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग था। ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग था। पिंडरियों का दमन, तो पिंडरियों का दमन किसने किया था? लॉर्ड हेस्टिंग ने। बंगाल में द्वैत शासन, तो बंगाल में द्वैत शासन रॉबर्ट क्लाइव द्वारा लगाया गया था। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त तो लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा। भारत में सिविल सेना का जनक, तो भारत में सिविल सेना का जनक कॉर्नवालिस को माना जाता है। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग। भारत का प्रथम वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ही था। ठीक है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, तो स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। बंगाल का विभाजन किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। ठीक है, लॉर्ड कर्जन ने। रेलवे बोर्ड का गठन लॉर्ड कर्जन ने। बंगाल विभाजन रद्द किया लॉर्ड हेडिंग सेकंड ने। ठीक है, भारत में रेलवे की स्थापना, तो भारत में रेलवे की स्थापना लॉर्ड डलहौजी के काल में। ठीक है, भारत में डाक की स्थापना लॉर्ड डलहौजी के ही समय में। पहली बार पाकिस्तान की मांग लिनथिंगो ने, किसने करी थी? लिथिंगो से। जलियांवाला बाग हत्याकांड लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय। ठीक है, सती प्रथा अठारह सौ उनतीस का अंत, ठगी प्रथा 1830 की समाप्ति में किसने की थी? विलियम बेंटिंक ने। सती प्रथा का अंत और ठगी प्रथा की समाप्ति विलियम बेंटिंक ने करी थी। ठीक है, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम कब पारित हुआ? तो लॉर्ड रिपन के समय में। ठीक है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना 1930 में किसने, 1920 में किसने करी थी? लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय हुई थी। ठीक है, संविधान सभा की प्रथम बैठक जो हुई थी लॉर्ड वेवेल के समय में हुई थी। बम्बई, कोलकाता तथा मद्रास में हाई कोर्ट की स्थापना अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग के समय हुई थी। ठीक है, होम रूल लीग की स्थापना, तो होम रूल लीग की स्थापना तथा चंपारण सत्याग्रह 1917 लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय हुआ था। ठीक है, सहायक संधि की शुरुआत, तो सहायक संधि की शुरुआत तथा फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1800 में वेलजली के समय हुई थी। ठीक है, भारत में सहायक संधि का प्रयोग किसने किया था? डुप्ले ने। महारानी विक्टोरिया केसर ए हिंद उपाधि से सम्मानित किया था अठारह सौ सत्तर में लॉर्ड लिटन ने। अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया 1835 में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने।
बंगाल का शेर कहता था, तो बंगाल का शेर कौन कहता था? लॉर्ड, बंगाल का शेर कहता था Lord Wellesley. Simon commission Bharat आया लॉर्ड इरविन के समय। क्रिप्स मिशन का आगमन लॉर्ड लिनलिथगो के समय। कैबिनेट मिशन भारत पहुंचा लॉर्ड वेवेल के समय। मुस्लिम लीग की स्थापना लॉर्ड मिंटो सेकंड के समय। द्वितीय विश्व युद्ध का प्रारंभ लॉर्ड लिनलिथगो के समय। भारत छोड़ो आंदोलन लॉर्ड लिनलिथगो के समय। स्थायी स्वशासन का प्रारंभ लॉर्ड रिपन के ही समय में हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत लॉर्ड इरविन के समय में। असहयोग आंदोलन की शुरुआत लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में हुई थी। ठीक है। कांग्रेस का जन्म, तो कांग्रेस का जन्म लॉर्ड डफरिन के समय हुआ था, कांग्रेस का जन्म। ठीक है। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता, तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता चार्ल्स मेटकाफ को माना जाता है। नरबलि प्रथा का अंत लॉर्ड हार्डिंग ने किया था। दास प्रथा का उन्मूलन, तो दास प्रथा का उन्मूलन लॉर्ड एलनबरो ने, किसने किया था? लॉर्ड एलनबरो ने। भारत में प्रथम जनगणना की शुरुआत तो लॉर्ड मेयो के काल में, ठीक है, लॉर्ड मेयो के समय में भारत में जनगणना की शुरुआत हुई थी। नियमित जनगणना की शुरुआत, तो नियमित जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन के समय, कब हुई थी? लॉर्ड रिपन के समय। प्रथम गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड इरविन के समय। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड वेलिंगटन के समय। तृतीय गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड वेलिंगटन के समय में हुआ था। ठीक है, तो देखिए सारे मैंने पॉइंट टू पॉइंट आपको करा दिए हैं, तो जितने भी पॉइंट इसमें बनेंगे उसी प्रकार से मैं आपको इसमें आगे भी सारे टॉपिकों को कराता चलूँगा। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना और कोई भी क्वेरी हो कमेंट में ज़रूर बताया करें। तो कल के टॉपिक में ये वाला पढ़ेंगे, भारत में सबसे बड़ा छोटा भौगोलिक उपनाम, विश्व में सबसे बड़ा छोटा लंबा। ठीक है, तो इसी तरह से मैं आपको सारे टॉपिक करा दूंगा, इसके जितने भी इसमें टॉपिक हैं, ठीक है, जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इसकी पीडीएफ की ई बुक चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp का नंबर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। Telegram ग्रुप को Telegram ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन कर लें। ठीक है, तो मिलते हैं कल इसमें आगे के क्वेश्चनों के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद।